Audio Jungle.
नमस्कार। NEWS 20 BIHARKIAWAZ में आपका स्वागत है। हम हाजिर हैं आपके सामने अभी तक की कुछ प्रमुख खबरों के साथ। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर बिहार के समस्तीपुर जिला से आ रही है, जहां उजियारपुर थाना क्षेत्र के भगवानपुर कमला पंचायत स्थित गैस गोदाम के पास से उजियारपुर पुलिस ने मंगलवार 25 जनवरी 2022 के दोपहर कुल पांच अपराधियों को गिरफ्तार किया है। विश्वसनीय सूत्रों से मिल रही जानकारी के अनुसार इस दौरान अपराधियों ने पुलिस बल पर गोलियां भी चलाई है, जिसमें सभी पुलिसकर्मी सहित थाना अध्यक्ष उजियारपुर विश्वजीत कुमार भी बाल बाल बच गए। घटना की जानकारी मिलते ही दल सिंह सराय एसडीपीओ दिनेश कुमार पांडे उजियारपुर थाना पर पहुंचकर गिरफ्तार अपराधियों से पूछताछ में जुट गए हैं। पुलिस सूत्रों से मिल रही जानकारी के अनुसार यह कार्यवाही गुप्त सूचना के आधार पर की गई है। प्रत्यक्षदर्शियों के अनुसार गैस गोदाम के पास खड़ा पांच लड़का पुलिस की गाड़ी को देखते ही भागने लगा, जिसे उजियारपुर थाना में तैनात थाना अध्यक्ष विश्वजीत कुमार, पुलिस अवर निरीक्षक नागेंद्र कुमार, सहायक पुलिस अवर निरीक्षक पंकज कुमार एवं अन्य पुलिस बल ने खदेड़ना शुरू कर दिया। इस दौरान भाग रहे अपराधियों ने पुलिस की गिरफ्त से बचने के लिए पुलिस बल पर ही दनादन गोलियां चलाने लगे। इतनी विषम परिस्थितियों में भी पुलिस बल ने अपराधियों का पीछा करना नहीं छोड़ा और साहस का परिचय देते हुए सभी अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया। कितनी गोलियां चली है, कितना हथियार बरामद किया गया है, इसकी जानकारी अभी तक आधिकारिक तौर पर नहीं दी गई है। इस खबर से संबंधित विस्तृत खबर कुछ देर बाद पुनः प्रकाशित की जाएगी। अभी तक के लिए बस इतना ही। कुछ देर बाद हम फिर हाजिर होते हैं कुछ अन्य खबरों के साथ। तब तक बने रहिए NEWS20 BIHARKIAWAZ के साथ। नमस्कार।